रोजाना ग्यान वर्दक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें नमस्कार दोस्तों जै मातादी स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों जनम कुंडली को हमारे जीवन का आइना कहा जाता है ऐसा कहते हैं कि हमारे भविश्य या बूतकाल में जो कुछ भी हुआ या होने वाला होता है उसका पता जनम कुंडली से लगाया जा सकता है जनम कुंडली के दौरा भविश्य की संभावनाओं के बारी में तो पता लगाया जाही सकता है साथी साथ कुंडली में गरहों की स्तिती के अनुसार गरह दोश के बारे में भी पता चलता है इनी दोशों में से एक है कालसरप दोश या कहीं कालसरप योग जी हाँ दोस्तों आपकी जानकारी कले बता दें कि कल सुभ साड़े साथ बजे से काल सरप योग बनने जा रहा है जी हां दोस्तों और इस योग के कारण छे ऐसी राशियां हैं जिन राशियों के लोगों के जीवन में अब बहुत कुछ बदल सकता है जी हां दोस्तों इनकी किस्मत अब चमकने वाली है और इनके लिए धन प्राप्ती के विशेश योग भी बन रही है दोस्तों इन राशी वाले लोगों के यूपर भगवान बूलेनात की असीम कृपाद्रिष्टी अब रहने वाली है और भगवान भूलेनात की कृपा दृष्टी से अब ये लोग अपने जीवन में दिन दुनी और रात चौगनी तरक्की करने वाली है दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको इन ही राश्यों के बारे में बताने वाली है दोस्तों आप से अंदरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करिए और इसे शुरूर से लेकर अन तक जरूर देखिए इसके साथी साथ दोस्तों आप से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप एक लाइक जरूर कर दें साथी साथ कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव का जैकारा जरूर लगा दे महादेव की असीम क्रिपा से आपकी और आपके परिवार वालों की सभी मुश्किलें दूर होंगी और महादेव का पहरा आपके और आपके परिवार वालों पर आवश्य बना रहीगा दोस्तों इसके साथी साथ अगर आपने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दें और साइड में दिये गए बेल आइकन को प्रेस कर दें तो चलिए दोस्तों शुरू करती है दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम बता दें कि इस महाशुब योग के बनने से इन राशी के लोगों को अब लाब की सितियां प्राप्त होंगी जी हाँ आपके लिए धनलाब के अच्छे योग बनते दिखाई पड़ रही हैं दोस्तों आपने अपने भविश्य के लिए जो जो योजनाएं बना रखी हैं उनके अमल में लानी का अब सही समया गया है दोस्तों अब आपको कई सारे फाइदे होंगे वैवसाय के नए रास्ते आपके बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकरी पेशावाली हैं उनको अपने पोस्ट में पदोनती मिलेगी और उच अधिकारियों का भी आपको पूर्ण सहीयोग मिलेगा जी हाँ दोस्तों बताना चाहेंगे कि इस दोरान समाज में भी आपका मान समान आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी दोस्तों बता दे कि इस दोरान आप अपने कार्य में धहर रखे पैसो की मदद से कुछ मामलों को आप अपने पक्ष में कर सकती है हर विशे के बारे में ज्यादा जानने की आप कोशिश करेंगे कहीं पर इस दोरान घूमने का प्लान भी आप बना सकती है महादेव की कृपा से परिवार के लोग आप से दोरान प्रसंद रहेंगे जितना ज्यादा आप दूसरों के साथ अच्छा व्यवार करेंगे उतना ही ज्यादा आप का इंप्रेशन लोगों पर अच्छा पड़ेगा आपके परिवार में इस दोरान कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में सुक शान्ती का वाता वरण बना रहीगा दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दे कि जोरान अपने करीबियों के साथ मन की बात आप बाट सकती है जीवन साथी के साथ बहतर संबंध आपके बनेंगे इसके साथी साथ दोस्तों इस दोरान निवेश के लिए भी आपके लिए बहुत अच्छा समय है किसी बड़े योजना में निवेश करने से आप हाला की बचे वरना धन की हानी भी आपको हो सकती है दोस्तों ये जोरान सेहत में आपकी उता चड़ाव लगा रहीगा छात्रों के लिए शिक्षा के शित्र में प्रगती के योग बन रही है परिवार का आपको पूर्ण सहियोग मिलेगा दामपत्य जीवन भी आपका सुखमय रहेगा दोस्तों ये जोरान आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकती है आये के लिए भी आपके लिए अच्छा समय है सेहत का अपनी ध्यान आप जरूर रखें करियर और व्यापार में उठा पटक चलती रहेगी नौकरी ढून रही हैं तो इसमें आपको सफलता आवश्य मिलेगी वैवाहे के जीवन में अनकूलता आपके आएगी रूमैंस और घूमने फिरने के लिए समय अच्छा है अचानक आपको कोई बड़ी खुश खबरी भी इस दोरान मिल सकती है जिससे की आपका मन प्रसंद रहेगा दोस्तों बता दे की इस दोरान महादेव के कदम आपके घर में पढ़ने वाली है जिसकी वजह से इस दोरान जो भी काम आप करेंगे वो उमेद से ज्यादा आपको फाइदा देगा आपका आर्थिक पक्षबी इस दोरान मजबूत रहेगा सेहत में सुधार होने की संभावना है वैवसाय के लिए ये स्थिती बहुती आपके लिए अच्छी रहेगी नौकरी में तरक्की आपको मिल सकती है वैवाहिक संबंदों में भी आपके बधूरता देखने को मिलेगी दोस्तों बता देएं कि अब आपके जीवन में सुख और संब्रदी आने वाली है जो मुश्किल परिस्थितियां आप पिछले दो-तीन मैनों से जेल रहे थे अब वह महादेव सोयम दूर करेंगे और आपको अपने जीवन में कोई भी दिक्कत का सामना अब नहीं करना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों अब महादेव की खास क्रिपा इन राशी वाले जातकों के उपर होने वाली है महादेव अब आप लोगों से प्रसन हो चुके हैं जिसके कारण आपके व्यापार में नौकरी में जो अभी तक कोई दिक्कत चल रही थी कोई आपका रुकावट का हुआ काम था बिना किसी रुकावट के पूर्ण होगा इसकी साथी साथ आपको कोई भी दिक्कत का सामना अब नहीं करना पड़ेगा और अच्छा खासा धन भी आपको इस जोरान प्राप्त होगा इस जोरान नौकरी में उजपद की आपको प्राप्ती यानि प्रमोशन के योग बनते नजर आएंगे दोस्तों दोगनी धनलाब और दोगने मुनाफे के साथ आप लोग अपने व्यापार में इस समय जबरदस्त कामियाबी हासिल करेंगे जिहा दोस्तों महादेव की असीम क्रिपा से आप अपने जीवन में आर्थिक समरिद्धियब हासिल करेंगे और दोस्तों इस महिने में आपको जबरदस्त लाब मिलने वाली है इस महिने में हर शेत्र में आपको फाइदा देखने को मिलेगा क्योंकि दोस्तों आने वाले कुछी दिनों में ग्रहों के राजा सूर्य देव भी अपनी राशी परिवर्तन करेंगे तो वहीं दोस्तों इस दोरान शनी देव वक्री सिती में हैं तो वहीं देव गुरू ब्रहस्पती भी वक्री सिती में चल रही है और दोस्तों इस दोरान याने वाले कुछ ही दिनों में शुक्र ग्रह का भी राशी परिवर्तन हो रहा है वहीं मंगल ग्रह जो जमेन प्रोपर्टी के कारक ग्रह माने जाती है उनका भी अब राशी परिवर्तन इस दोरान होने वाला है और बुद्ध जो बुद्धी के कारग्र है वह भी सकरात्मक सितियां आप के लिए बना रही है दोस्तों इन तमाम राजयोग और धनयोग के कारण शुबसंयोग बनने के कारण इस समय अवदी में आप लोगों को शुबफल की प्राप्ति होगी जीहां इसके साथी दोस्तों अगले 24 घंटों के लिए सरवास सिद्धी योग और अमरिस सिद्धी योग भी बन रही है दोस्तों ये दोनों ही संयोग बहुती ज्यादा खास माने जाती हैं जिसकी वज़े से अब यह छहराशी वाले जातक धन से माला माल होने वाली है और अब इनकी लोटरी भी लगने वाली है दोस्तों अब चलिए आपको हम बता देती हैं कि आखिर यह भागेशाली राशिया कौन सी है जिनके उपर महादेव अपनी असीम कृपा करने वाली है और जिनकी लोटरी लगने वाली है तो आपको बता दें कि यह राशिया है मेश राशी, तुला राशी, कन्या राशी, कुम्ब राशी, मीन राशी और मिथुन राशी दोस्तों आपसी अंदरोध है कि आप कमेंट सेक्षिन में सच्चे दिल से हर हर महादेव जरूर लिख दें वीडियो को लाइक जरूर कर दें और जितना उसकी इस वीडियो को अपने वाटसाइप और फेस्बुक पर शेयर कर दें धन्यवाद आपका दिन शुब रहे